बीए भाग तृतीय में भारतीय समाज पुस्तक में हम भारत के प्रमुख धार्मिक समूह का अध्ययन कर रहे हैं। आज हम भारतीय समाज पर हिंदू धर्म के प्रभाव का अध्ययन करेंगे। देखिए, भारतीय समाज एवं संस्कृति में हिंदू धर्म को महत्वपूर्ण माना गया है, जो अनेक विश्वासों, विधि विधानों और कर्तव्यों पर आधारित है। हिंदू धर्म के भारतीय समाज पर प्रभावों को हम अनेक भागों में बांट सकते हैं। जैसे पहला प्रभाव है सामाजिक संगठन में सहायक। हिंदू धर्म में प्रत्येक सदस्य के कर्तव्यों का निर्धारण किया गया है और उन्हें समाज में एक विशेष स्थिति प्रदान की गई है। अर्थात प्रत्येक सदस्य किस प्रकार का कार्य करेगा, ये हिंदू धर्म में निर्धारित किया गया है और जैसा कार्य करेगा उसी के अनुसार उसको पद की प्राप्ति होती है। हिंदू धर्म की अपनी एक आचार संहिता है, जिसमें व्यक्तियों के कर्तव्य, आदेश, निषेध आदि निर्धारित हैं, जिनका पालन करने पर व्यक्ति पाप से मुक्त होकर पुण्य और मोक्ष प्राप्त करता है। यह धारणा व्यक्ति को नैतिक जीवन जीने के लिए प्रेरित करती है। इस प्रेरणा से समाज में स्वस्थ सामाजिक संबंध विकसित होते हैं और सामाजिक व्यवस्था सुचारू रूप से चलती है। इस प्रकार हिंदू धर्म भारतीय समाज को संगठित करने में सहायता करता है। इसका दूसरा प्रभाव है सामाजिक एकता में सहायक। देखिए, विश्व का कोई भी धर्म है, वे सभी सामाजिक एकता का पाठ पढ़ाते हैं। सभी जन कल्याण के भावना की बात करते हैं और संगठित होने का प्रयास करते हैं। हिंदू धर्म जो भारतीय समाज का महत्वपूर्ण धर्म है, वह भी समाज में एकता स्थापित करता है। हिंदू धर्म में व्यक्तिवादिता के स्थान पर जन कल्याण की भाव, भावना को महत्व दिया गया है, जो सामाजिक एकता में वृद्धि करती है।
हिंदू धर्म का भारतीय समाज पर प्रभाव का अगला रूप है सामाजिक नियंत्रण में सहायक। हिंदू धर्म सामाजिक नियंत्रण का भी एक सशक्त माध्यम है। हिंदू धर्म में व्यक्ति धर्म, अधर्म, पाप, पुण्य, स्वर्ग, नरक आदि की धारणा से परिचित है, जिसके कारण वह किसी भी कार्य को करने से पूर्व अंतरात्मा से सोचता है, वो गलत कार्य करने से डरता है। हिंदू धर्म में अंतरात्मा की भावना और और गलत कार्यों से डर की भावना के कारण व्यक्ति समाज विरुद्ध कार्य नहीं करता है, जिससे समाज में अनियंत्रण की स्थिति उत्पन्न नहीं होती और समाज में व्यवस्था बनी रहती है। क्योंकि जब हम कोई भी कार्य करते हैं तो धर्म और अधर्म, पाप, पुण्य, स्वर्ग और नरक आदि विचारधाराएँ हमारे मस्तिष्क में आती हैं, जो कि अपकार्य या अकार्य करने से हमें रोकती हैं या दुष्कार्य करने से हमें रोकती हैं। कि यदि किसी का बुरा करेंगे तो पाप मिलेगा, नरक मिलेगा और अधर्म होगा। और यदि किसी का भला करते हैं, अच्छा कार्य करते हैं तो धर्म होगा, पुण्य मिलेगा और स्वर्ग की प्राप्ति होगी। इस प्रकार से धर्म सामाजिक नियंत्रण में सहायक है। धर्म का अगला भारतीय समाज पर प्रभाव है कर्तव्य के निर्धारण में सहायक। देखिए, हिंदू धर्म ने व्यक्ति को सदैव नैतिक और सामाजिक कर्तव्यों के लिए प्रेरित किया है, जिसके कारण व्यक्ति धर्म के अनुरूप अपने स्वधर्म का पालन करते हुए अपने नैतिक, व्यक्तिगत तथा सामाजिक कर्तव्यों को पूर्ण करता है। अर्थात प्रत्येक व्यक्ति यह जानता है कि उसके सामाजिक कर्तव्य क्या हैं, स्वयं का उसका धर्म क्या है, समाज के प्रति उसका उत्तरदायित्व क्या है, और इन बातों को सामने रखकर ही वह व्यक्ति कोई भी कर्म करता है।
भारतीय समाज में हिंदू धर्म का अगला प्रभाव है व्यक्तित्व विकास में सहायक। हिंदू धर्म ने सामाजिक जीवन में व्यक्ति के व्यक्तित्व विकास में सदैव सहायता दी है। भारतीय समाज में बालक का समाजीकरण परिवार में होता है। परिवार में रहकर बालक समाजीकरण के माध्यम से कर्तव्य भावना, परस्पर प्रेम भावना, धार्मिक भावना आदि सीखता है, जिससे उसमें सद्गुणों, चरित्र आदि का निर्माण होता है और उसके व्यक्तित्व विकास में सहायता करते हैं। भारतीय समाज में हिंदू धर्म का अगला प्रभाव है सद्गुणों के विकास में सहायक। हिंदू धर्म व्यक्ति को मानसिक संघर्ष से बचाकर उसे सत्कार्य करने का आदेश देता है तथा मर्यादा में रहकर सद्गुणों के विकास की प्रेरणा प्रदान करता है। हिंदू धर्म भारतीय समाज में सामाजिक नैतिकता को बनाए रखने में सहायक है। यह व्यक्तिगत स्तर के साथ साथ सामाजिक स्तर की नैतिकता को भी बनाए रखने में सहायता प्रदान करता है। धर्म के कारण व्यक्ति कठिनतम परिस्थितियों में भी नैतिक तथा धार्मिक नियमों की अवहेलना नहीं करता। जैसे सत्य बोलना, चोरी न करना, बड़ों का आदर करना आदि नियम। सामाजिक दृष्टि से व्यक्ति को नैतिक आदर्शों की ओर प्रेरित करते हैं। हिंदू धर्म का अगला प्रभाव है सामाजिक परिवर्तन पर नियंत्रण में सहायक। भारतीय समाज में सामाजिक परिवर्तनों के परिणाम स्वरूप आज अनेक परिवर्तन इस प्रकार के हैं जो सामाजिक दृष्टि से अहितकर हैं तथा समाज में विघटन की स्थिति उत्पन्न करते हैं। हिंदू धर्म ऐसे सभी सामाजिक परिवर्तन का विरोध करता है अथवा नियंत्रण करता है, जो समाज को विघटित करते हैं। इस प्रकार हिंदू धर्म सामाजिक परिवर्तनों पर नियंत्रण रखने में सहायक होता है।
हिंदू धर्म का अगला प्रभाव है भावनात्मक सुरक्षा प्रदान करना। हिंदू धर्म में अनेक रूपों में व्यक्तियों को सामाजिक सुरक्षा प्रदान की है। व्यक्ति को समाज में अनेक बार अनिश्चितता, असुरक्षा आदि स्थितियों का सामना करना पड़ता है। हिंदू धर्म ऐसी स्थितियों में व्यक्ति को भावनात्मक शक्ति और सुरक्षा प्रदान करता है, जिससे व्यक्ति इन परिस्थितियों में समायोजन कर सके। हिंदू धर्म का अगला प्रभाव है मनोरंजन में सहायक। हिंदू धर्म जहाँ एक और व्यक्ति को सत्य कार्य करने की प्रेरणा देता है, वहीं दूसरी ओर इनके माध्यम से व्यक्ति का मनोरंजन भी करता है। व्यक्ति विभिन्न धार्मिक उत्सवों, त्योहारों, कर्मकांडों आदि के अवसर पर अपनी दिनचर्या में परिवर्तन करता है। अच्छे व नए कपड़े पहनता है, स्वादिष्ट व विशिष्ट प्रकार का भोजन करता है, अपने नातेदार रिश्तेदारों से मिलता है, इससे व्यक्ति का मनोरंजन होता है। हिंदू धर्म भारतीय संस्कृति का रक्षक माना गया है। हिंदू धर्म का एक प्रमाण यह है कि अनेक संक्रमण कालों में भी हिंदू धर्म ने भारतीय समाज की मौलिकता को बनाए रखा तथा भारतीय संस्कृति की विशिष्टता को जीवित रखा। इसके अतिरिक्त हिंदू धर्म ने व्यक्ति को पुरुषार्थ बढ़ने, सत्कर्म करने की प्रेरणा दी है, जिससे भारतीय संस्कृति आज भी अपने वास्तविक व्यक्तित्व को प्राप्त की हुई है। हिंदू धर्म का अगला प्रभाव है सामाजिक कल्याण में सहायक। हिंदू धर्म ने अपने अनुयायियों को व्यक्तिगत स्वार्थों से ऊपर उठकर सामाजिक कल्याण की भावना विकसित करने की प्रेरणा दी है। आज हिंदू धर्म के कारण समाज में लोगों के मध्य विश्वास, पारस्परिक सहायता, विश्व बंधुत्व, त्याग आदि की भावना विकसित हुई है, जो उन्हें सामाजिक कल्याण के लिए सदैव प्रेरित करती है।